दोस्तो अगर आपने इस स्टोरी के बाकी पार्ट अभी तक नहीं देखें तो पहले आप जाकर उसे देख लिजे वरना ये स्टोरी आपको पूरी तरीके से समझ में नहीं आएगी सारी वीडियोस के लिंक दिस्क्रिप्शन में जाकर तुरन देख लिजे इसली वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि नकली बाबा और खुनी पिक स्लेंडर मैन के पास जाने लग जाते हैं और थोड़ी देर में ये दोनों स्लेंडर मैन के पास पहुच जाते हैं नकली बाबा स्लेंडर मैन से बोलते हैं कि स्लेंडर मैन मेरे पास एक अच्छा आइडिया मैं अभी जीप को उठाता हूं और इतना बोलकर सिलेंडर मैन गुली साओना रोड की जीप के पास जाने लग जाता है और वो जीप को उठा लेता है और इसके बाद सिलेंडर मैन गुली साओना रोड के पास दुबारा जाने लगता है इस जीप को उन लोग इसके लेकिन तभी ये क्या हुआ सिलेंडर में रुक क्यों गया बाबा ने आते ही छेलिंडर में को धेर कर दिया और तभी से लेंडर में दुबारा से ऊठकर खड़ा हो जाता है और वह बाबा अगे तुम आज मैं तुम्हेलने छोड़ूंगा पिछली बार मैं तुम्हेल ऑँ अर्दोय ंकिके साप्षणा समय ये और ल台粉 इस बाबा को यह लो पिछली बार इसने मुझे भी हरा दिया था आज मैं इसे नहीं छोड़ूगा इतना बोलकर भी बाबा पर हमला करने के लिए तब यह क्या हुआ बाबा ने खुनी फिक को से उसूपर पंच मार दिया और खुनी फिक वहीं पर धेर हो गया खुनी फिक को बाबा से थाले बासे पर दून से बलते हैं वैस्यबाद पिरू पता नहीं कैसे बच गए खाए ते लेकिन आस तुम नहीं बचोगे आज में तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूगा और इतना बोलकर बाबा सिलेंडर मैन को इस्पियर का इसारा देने लग जाते हैं और दौल लगा देते हैं और ये सब नकली बाबा देख रहा होता है नकली बाबा को ये सब देख कर काफी ज़रा गुस्सा आता है और फिर हो अपनी सक्तियों से एक मैजिक बाल बनाने लग जाता है नकली बाबा अपनी सारी सक्तियों से बाबा पर हमला करता है और बाबा सिलेंडर मैन को इस्पियर मानने ही वाले होते हैं तबी नकली बाबा की सक्टियों से बाबा को जोट लग जाती है और बाबा भी योस हो जाते हैं बाबा को भी योस देका स्लेंडर मैंन को काफी जादा खुशी होती है और फिर स्लेंडर मैं नकली बाबा से बलता है नकली बावा तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है आज ये मुझे मार ही देता अच्छा हुआ तुमने अपनी सारी सक्तियों से इसे धेर कर दिया अब मैं इसे अपने पैरों से कुचल दूँगा और इसके बाद ये हार जाएगा और फिर ये हमें कभी बितंग नहीं कर पाएगा क्योंकि ये मारा जाएगा ये सब सुनकर नकली बावा सिलिंडर मैं से बलते है हाँ सिलिंडर मैं मैंने तो अपनी सारी सक्तियों से इसे धेर कर दिया लेकिन अब मेरी सारी सक्तियां थोड़े देर बाद वापस आएंगी तब तक मैं कुछ नहीं कर सकता इसलिए इसके उठने से पहले इसका काम तमाम कर दो और इसे अपने पैरों से कुचल कर मार डालो और यह सब सुनकर से अपने पैरों से बाबा को कुचलने लग जाता है कि अपने बाबा को कुचलने ही वाला होता कि तभी बाबा हवा में उड़ने लग जाते हैं रखको कुचरने काफिता खेल्शा हाउने ताभी काफी बाबा के सकते हरां होजाता है यह सब शूचने घृसभी से बिए het दबार वापस नहीं आएगा अब चलो हमें इन तीनों का मतमाम कर देना चाहिए और यह सब सुनकर नकली बाबा सिलिंडर मैं से बलते हैं हाँ सिलिंडर मैं मुझे भी ऐसा ही लगता है मुझे लगता है कि वह हमसे डर के भाग चुका है यहां सपे अब वह वापस नहीं आएगा जल्दी से हमें अपना काम कर लेना चाहिए और फिर यहां से चले जाना चाहिए नकली बाबा यही सब बोला होता है कि तभी वहां पर एक जोरदार रोस्नी होती है और यह सब देखकर स्लेंडर मैन और नकली बाबा काफी ज़्यादा हैरान हो जाते है कि आखिर यह क्या चीज़ है और तभी देखते ही देखते उस रोस्नी से बाबा उतर जाते है अरे ये क्या बाबा तो सूपर एस्टीम मोड में आ चुके हैं और ये काफी ज़्यादा खदरनाक दिख रहे हैं अब लगता है श्रेंडर मैन और नकली बाबा का बचना नामों की नो चुका है बाबा को सूपर एस्टीम मोड में देखका श्रेंडर में बाबा से बोलता है क बाबा तुम अभी मुझे जानते नहीं, I am a very very bad man और ये सब सुनकर, बाबा काफी ज़्यादा गुश्चे में आ जाते हैं और वो सिरिंडर मैं से बोलते हैं कि if you are bad, then I am your dad और इसके बाद बाबा सिरिंडर मैं की तरफ पे दाउर लगा देते हैं और ये सब देखकर नकली बाबा को काफी ज़्यादा गुश्चा आता और वो जोर्च चिलाने लग जाता और इसके बाद नकली बाबा अपनी सारी सक्तियस वो इकठा करने लग जाता है बाबा पर हमला करने के लिए और ये सब देखकर बावा को काफी ज़र बुच्छा आता और वो अपने वीपन से नकली बावा रेक जोर्टार हमला करते हैं इसकी वज़ा से नकली बावा एक लिवार में धेर हो जाता है और शरकटा के भी दो तुकड़े हो जाते हैं और इसके बावा काफी कूल तरीके से अपने वीपन को अपने पार बुलाते हैं और थोड़ी ही देर बाद गुली सॉन और रोट को भी हो सा जाता है और वो लोग यह सब देखकर काफी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और वो लोग बाबा के पास जाने लग जाते हैं और रोट तो कुछ ज़्यादा ही excited हो गया इसलिए वो दांस करते हुए बाबा के पास जा रहा है बाबा के पास पहसते ही गुली बाबा से बलता है कि अच्छा हुआ बाबा आपने हमारी जान बचा लिए अगर आप सही बत्पन ना आते तो हम सिलेंडर मैंन हम तीनों को मारी देता बाबा बुली, शौन और और से पुछते हैं वो सब ठीक है, बुझे ये बताओ कि तुम लोग यहां पर फ़से कैसे जल्दी बताओ मैं बार बार यहां नहीं रहूंगा ये सब सुनकर सौन बाबा से बलता है कि बाबा गुल्ली और बुल्ली को नकली बाबा ने फोन करकर अपने खर पर बुला लिया था और ये लोग नकली बाबा को असली बाबा समझ कर यहाँ पर आ गए थे और यहाँ पर यह दोनों फज गए थे और मैंने आपको फोन गर्गर गुला है जिससे हम चारों लोगों की जान बज गई और यह सब सुनकर बाबा गुली सौन और रोट से बलते हैं अच्छा ऐसी बात है तो अब से जान लो कि अब तुम लोग थोड़ा साउधानी से काम किया करो हर बख में यहां तुम लोगों की मदद नहीं करता रहूँगा यही सब बाते चल रही होते कि तभी बुली को भी होसा जाता है और वो भी गुली सौन और बाबा के पास जाने लग जाता है और थोड़ी देर में बुली भी इन पांचों के पास पहुँच जाता है और इसके बाद यह लोग अपनी जीत का जशन मनाने के लिए डांस करने लग जाते है तो जोस्तों अगर खैसी लगी आपको यह स्टोरी अगर आपको यह स्टोरी पसंद आई हो अगर आप बुली बुली की और अनिमेटेड वीडियो देखने अन्छाते है और आपको इन पांते मसे कित का डांस से आथ्षा लगा यह कमेंटे मुझे ज़रूर बताएं